मुसलमान ही बस्ती क्यों उजाड़ने की बात होती है? क्योंकि हम मुसलमानों को ही बर्बाद करना है।
रोड पे बैठे हुए हैं, बेटी को जो बचाओ बोलते हैं, बेटी को पढ़ाओ बोलते हैं, हमारा फ्यूचर खराब हो गया है। हम।
कि जो उखाड़ने के लिए बस्ती बार बार हमारे ऊपर इन लोग गरीब आदमी के ऊपर तलवार टांग देते हैं वो हर छः महीने में तलवार टांगते हैं ये।
हम छोटे छोटे बच्चे हैं, हमारा घर टूट जाएगा तो हम कहाँ रहेंगे?
और जो जितने पीछे तक है ये अनावश्यक तौर पर यहाँ पर कोई हो हल्ला ना करे।
नमस्कार आदाब दोस्तों, Hind Voice में आपका स्वागत है। मैं विक्रम। उत्तराखंड में 4365 मकानों पर बुलडोजर की तलवार लटकी हुई है। शुरू में आपने वीडियो शुरू होने से पहले बच्चों को रोते हुए देखा, महिलाओं को रोते हुए देखा, बुजुर्गों को सिसकते हुए देखा, नौजवानों को तड़पते हुए देखा, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनके मकानों पर बुलडोजर की तलवार लटकी हुई है। जी हाँ, एक बहुत ही ज़्यादा चर्चित मामला जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया की नज़र से बहुत ज़्यादा दूर है, इस वक्त चर्चाओं में है उत्तराखंड और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। मामला हमारे सामने haldwani से है। haldwani में रेलवे के पास, रेलवे लाइन के पास एक बस्ती है जिसका नाम है gafur basti. यहाँ के लोगों का ये कहना है, जैसे कि वीडियो के शुरू में आपने देखा और मैं बाद में भी आपको विजुअल दिखाऊंगा, साइड में विजुअल चल भी रहे हैं। इन लोगों का कहना है कि तकरीबन 50, 60, 70 सालों से वो लोग यहाँ पर मकान बनाकर रह रहे हैं, लेकिन आज उत्तराखंड हाई कोर्ट ने उनको ध्वस्त करने का आदेश दे दिया गया है। उनकी सुनवाई ठीक तरह से नहीं हो पाई है। महिलाएं रो रही हैं, बच्चे सिसक रहे हैं। इतनी सर्दी में, कड़ाके की सर्दी में, और उत्तराखंड जैसी जगह पर जहां पर बर्फबारी होती है, ठंड रिकॉर्ड तोड़ देती है, ये लोग सड़कों पर उतरे हुए हैं। तमाम तरह के प्रदर्शन किए जा रहे हैं, महिलाएं सड़कों पर उतरी हुई हैं। रातों को बैठकर वो लोग अपने मकान के बचाव में कि कहीं उनके मकानों को तोड़ दिया ना जाए, लेकिन अब आदेश हो चुका है तो उस आदेश को अमली जामा पहनाने के लिए प्रशासन पूरी तरह से तैयारी कर चुका है। ये पूरी रिपोर्ट आपके सामने रखने वाला हूं। लोग वो वहाँ के जो भी कुछ कह रहे हैं वो सब बातें आपके सामने रखी जाएगी। बहुत सारे सवाल भी है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको मामला बता देता हूँ। मामला है उत्तराखंड के haldwani का। तकरीबन 22 साल पहले उत्तराखंड का, जब उत्तराखंड बना, एक अलग राज्य बना, उत्तर प्रदेश से अलग हटकर कुछ लोग उत्तर प्रदेश में रह गए, जो लोग उत्तराखंड में रहना चाहते थे वो लोग वहाँ पर रह गए। यहीं पर रेलवे लाइन के पास एक बस्ती थी जिसको gafur basti के नाम से अब जाना जाता है। यहाँ पर रहने वाले लोगों का ये कहना है कि वो यहाँ पर 50-60 सालों से रह रहे हैं। दूसरी तरफ कोर्ट की तरफ से भी जो बात सामने आ रही है उसमें कहा जा रहा है कि वो लोग ठीक तरह से कागज़ नहीं दिखा पाए हैं। पहले हम कोर्ट का आदेश पढ़ लेते हैं, उसके बाद लोगों के जो बयानात हैं वो आप लोगों के सामने रखूंगा। तो कोर्ट में मंगलवार को एक सुनवाई हुई थी, यानी कि इसी मंगलवार को, अब से तीन दिन पहले, वहां पर जो न्यायाधीश न्यायमूर्ति यानी कि शरद शर्मा और दूसरे जो जज थे न्यायमूर्ति आर से खुलबे, उनकी खंडपीठ ने यह आदेश जारी किया था कि इस मामले में पहले सुनवाई करके फैसला सुरक्षित कर लिया गया था और अब आदेश दे दिया गया है, यानी कि अब इसको पढ़ा पढ़ के सुनाया गया है। ये मामला शुरू हुआ था 2016 में, जब एक समाज सेवी जिनका नाम रविशंकर जोशी है, उनकी जनहित याचिका पर उन्होंने जनहित याचिका लगाई थी कि शहर में अतिक्रमण बढ़ रहा है, अतिक्रमणियों ने ज़बरदस्ती कब्जा किया हुआ है। उन्होंने एक याचिका लगाई थी। उसके बाद आदेश हुआ कि 10 सप्ताह के अंदर रेलवे की ज़मीन को अतिक्रमणकारियों से मुक्त किया जाएगा। लेकिन उसके बाद मामला खिंचता खिंचता 2022 तक आ गया और अब ये कहा जा रहा है कि जो उनतीस एकड़ की ज़मीन है जिस पर अतिक्रमण की बात की जा रही है, जहां पर 4365 मकान बने हुए हैं, उनको ध्वस्त कर दिया जाएगा, बुलडोज़र चला दिया जाएगा। जैसे ये बात सामने आई, ये आदेश जारी हुआ, लोग सड़कों पर आ गए, तमाम नेता भी वहां पर पहुंचने शुरू हो गए। आसपास के उत्तर प्रदेश और वहीं के लोकल नेता, विधायक और जो प्रदर्शनकारी थे, एक्टिविस्ट थे, तमाम विपक्ष और पक्ष के लोग भी वहां पर पहुंचे। उसके बाद लोगों ने सड़क पर उतरना शुरू कर दिया, महिलाएं सड़क पर उतरी हैं, पूरा दिन प्रदर्शन कर रही हैं। हाल फिलहाल ये चल रहा है और लोगों का क्या कहना है इस पर, वो आप लोग ज़रा खुद ही देख लीजिए।
मुसलमान ही बस्ती की उजाड़ने की बात होती है, क्योंकि हम मुसलमानों को ही बर्बाद करना है।
हम रोड पे बैठे हुए हैं, बेटी को जब बचाओ बोलते हैं, बेटी को पढ़ाओ बोलते हैं, हमारा फ्यूचर खराब हो गया है। हम
कि जो उखाड़ने के लिए बस्ती बार बार हमारे ऊपर, इन गरीब आदमी के ऊपर तलवार टांग देते हैं। वो हर छः महीने में तलवार टांगते हैं। ये ये बहुत गलत बात है, केंद्र की भी, प्रशासन की भी, सबकी।
हम छोटे छोटे बच्चे हैं, हमारा घर टूट जाएगा तो हम कहाँ रहेंगे?
हमारे घर तोड़े जा रहे हैं।
एक ईंट हमने इसको बड़ी मेहनत से सींचा है। क्या था बनभूलपुरा, कैसे हमने इसको, हमारे बुजुर्गों ने, हमारे दादा परदादा ने इसको बनाया है, हम जानते हैं। और ये हमारे ही मकान है, हम इससे कहीं नहीं जाने वाले। रेलवे तो कुछ भी कहता रहे, हम उसके लिए कागज़ी लड़ाई लड़ रहे हैं। हाई कोर्ट के फैसले का सम्मान करते हैं। उच्च न्यायालय, जैसे कि आपको मालूम ही है कि हम जा चुके हैं, इंशाअल्लाह दो तारीख या तीन तारीख को फैसला आ जाएगा।
ये हम पूछना चाहते हैं कि अगर ये रेलवे की ज़मीन है और यहाँ पर बसे हुए लोग सौ साल से ज़्यादा के भी हैं, तो उनको आखिर ये पता कब लगा कि ये रेलवे की ज़मीन है? क्या पाँच सात साल पहले? अगर रेलवे की ज़मीन थी तो बसने क्यों दिया गया पहले इससे? और जब बसने दिया गया था तो इसका मतलब ये है कि रेलवे की थी नहीं है। ये सिर्फ अब यहाँ पर हिंदू मुस्लिम करने के लिए भेदभाव किए जा रहे हैं।
हमारे घर तोड़े जा रहे हैं और हमारा स्कूल भी तोड़ा जा रहा है, हम कहाँ जाएंगे?
तो ये सब सुना आपने।
लोग ठंड में किस तरह से प्रदर्शन करने के मजबूर हैं। तमाम नेता कह रहे हैं कि वो वहाँ के मुख्यमंत्री से बात कर रहे हैं, उनके उसके बाद सुप्रीम कोर्ट तक जाने की बात हो रही है। सुप्रीम कोर्ट में ये मामला शायद पहले भी गया था 2017 में, एक क्लिप हमारे सामने 2017 की भी आई है। लेकिन अब क्योंकि ये मामला फिलहाल इस मामले को लेकर हाई कोर्ट से आदेश हुआ है, नैनीताल हाई कोर्ट यानी कि उत्तराखंड की जो हाई कोर्ट है वहाँ से आदेश जारी हुआ, तो लोगों का कहना है कि वो सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे। लेकिन जिस तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं कि हो सकता है कि आने वाली 10 तारीख इनके लिए बड़ी ही मुसीबत लेकर आए, क्योंकि 10 तारीख तक कहा जा रहा है कि ये जगह खाली करा दी जाएगी। तमाम तरह के जो पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं उनको बुलाया जा रहा है, वहाँ पर उनके रहने की और उनके जो खाने पीने की उनकी व्यवस्था की जा रही है। तमाम आला अधिकारी वहाँ पर जो उत्तराखंड के हैं और इस इलाके के हैं वो उनका इंतज़ाम कर रहे हैं। और हो सकता है कि जल्द ही यानी कि आने वाली 10 तारीख में जिस तरह कहा जा रहा है कि इस जगह को खाली करा दिया जाए। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है जो ये लोग उठा रहे हैं कि हम लोग हाउस टैक्स दे रहे हैं, बिजली का बिल भर रहे हैं, तमाम तरह की चीज़ें कर रहे हैं और ज़मीन खरीदी है, अगर ये अवैध अवैध ही थी इनकी नज़रों में तो उस वक्त क्यों नहीं खाली करी आई गई जब ये लोग ले रहे थे, जैसे भी रह रहे थे, जैसे इन लोगों ने यहाँ पर आकर रहना शुरू कर दिया, उस वक्त क्यों नहीं खाली कराई गई? अभी क्यों हम पर ये गाज घेरी जा रही है? अभी जब हमारे छोटे-छोटे बच्चे हैं जो स्कूल जा रहे हैं, जो नौजवान हैं बाहर रहकर काम कर रहे हैं और यहाँ पर इन मकानों पर काम हो रहा है, तमाम तरह का जो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन हुआ है और वो करोड़ों रुपए यहाँ पर लोगों ने अपने मकानों में लगाए हैं और इतने ज़्यादा तादाद में मकान 4365 मकानों की बात की जा रही है। कुछ लोगों का आरोप यह है कि 29 एकड़ की बात तो हो रही है, लेकिन उससे ज़्यादा तोड़ने की बात की जा रही है। वीडियो में लोग तमाम तरह के आरोप लगा रहे हैं, हम लोग इसकी पुष्टि नहीं करते। वो लोग जो वहाँ पर रह रहे हैं वो इस इन आरोपों को लगा रहे हैं। तो देखना यह है कि अब इस मामले में क्या नया मोड़ आने वाला है। ये पूरी रिपोर्ट हमारे सामने उत्तराखंड से आ रही थी, haldwani से आ रही थी। तमाम अब इस पूरी खबर पर हम नज़र बनाकर रखेंगे और इसके अपडेट आप लोगों तक पहुंचाते रहेंगे, क्योंकि 4365 लोगों के घरों का मामला है। उसके बाद कितने ज़्यादा यहाँ पर जनसंख्या बैठी होगी आप लोग समझ सकते हैं। कई हज़ार लोग बेघर हो सकते हैं अचानक, तो वो कहाँ जाएंगे, ये एक बड़ा सवाल है। नीचे कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इसी मामले को लेकर मैं कल भी एक एपिसोड आप लोगों के सामने लेकर आऊँगा। तब तक के लिए आप Hind Voice देखते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर किसी नई खबर के साथ।